tilkamanjhi bhagalpur university के द्वारा यहाँ पर ग्रेजुएशन में एडमिशन के लिए नामांकन शुरू हो चुका है। अगर आप इंटर पास कर चुके हैं और ग्रेजुएशन में नामांकन लेना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को अंत तक देख करके आप अपना ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं तिलक मा tilkamanjhi bhagalpur university के द्वारा। अगर आप इंटरेस्टेड है तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, आपको पूरी जानकारी समझ में आ जाएगी कि आपको ऑनलाइन आवेदन कैसे करना है और मेरिट लिस्ट में अपना नाम कैसे चेक करना है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आप इस वेबसाइट पर कैसे आएंगे और आपको इसके बारे में कुछ बेसिक जानकारी चाहिए। तो सबसे पहले आपको गूगल पर सर्च करना है TMBU UG part 1 admission 2022, बगल में Online Process आपको लिखना है। इतना लिख करके जैसे ही सर्च मारिएगा आपके सामने फर्स्ट पर आपको एक वेबसाइट मिल जाएगा T M, TMBU UG part 1 admission 2022। इसमें दोस्तों यहाँ पर Online Process करके रहेगा, OnlineProcess डॉट कॉम। आपको इस वेबसाइट पर आपको क्लिक करना है। अगर आप इतना प्रोसेस नहीं करना चाहते तो डायरेक्ट गूगल पर सर्च कीजिएगा Online Process, यहाँ पर सर्च बॉक्स में TMBU ये आपको सर्च करना है। सर्च करने के बाद आपको यहाँ पर आ जाएगा बहुत सारा ऑप्शन, जिसमें का आपको यहाँ पर आपके सामने शो हो जाएगा, या फिर डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से भी आप आ सकते हैं। इस वेबसाइट पर आने के बाद नीचे आपको पूरी जानकारी बताई गई है कि क्या-क्या इसमें एप्लीकेशन प्रोसेस है, कब से कब तक इसका आवेदन होने वाला है, कब इसका मेरिट लिस्ट आने वाला है। ये सब सारी जानकारी दोस्तों आपको इस वीडियो में बताई गई है, या इस, इस आर्टिकल में बताई गई है। साथ ही साथ यहाँ पर पेमेंट के लिए भी बताया गया कि जनरल ओबीसी एससी एसटी के लिए 300 रुपये का यहाँ पर पेमेंट लेता है और इसका आवेदन करने का लास्ट डेट 30/4/2022 तक है। नीचे स्क्रॉल कीजिएगा, पूरा प्रोसेस बताया गया कि कैसे कैसे क्या क्या करना है। नीचे आइएगा तो आपको इंपॉर्टेंट लिंक दिया गया है, यानी किस लिंक के माध्यम से आपको आवेदन करना है। आवेदन करने के लिए सबसे पहले आपको क्लिक here पर क्लिक करना है। इस वेबसाइट पर आने के बाद सबसे पहले आपको न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन पर आपको क्लिक कर लेना है। न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर I agree पर क्लिक करना है और प्रोसीड पर आपको क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपसे कुछ बेसिक डिटेल पूछा जा रहा है, जैसे candidate name, date of birth, email ID, password. जो पासवर्ड आप डालेंगे वही चीज़ यहाँ पर नीचे पासवर्ड में यानी कंफर्म पासवर्ड डालना है। मोबाइल नंबर एक डालना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद एक्टिव अकाउंट पर आपको क्लिक कर लेना है। डिटेल फिलअप करने के बाद आपको यहाँ पर एक्टिव अकाउंट पर क्लिक कर लेना है। एक्टिव अकाउंट पर क्लिक करने के बाद आपका यहाँ पर आईडी पासवर्ड आ जाएगा और यहाँ पर दोस्तों आपको लॉगिन पर क्लिक करना है। लॉगिन पर क्लिक करने के बाद आपका यहाँ पर आईडी हो जाएगा, आपका मेल आईडी और जो आपने पासवर्ड बनाया था वो पासवर्ड, ये आपको यहाँ पर डिटेल फिल करके लॉगिन पर क्लिक करना है। लॉगिन करने के बाद आपका कुछ इस तरह से यहाँ पर ऑप्शन आएगा। अब यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको क्रिएट न्यू एप्लीकेशन का ऑप्शन आ रहा है, तो इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि यूजी एडमिशन के लिए आप फॉर्म भरना चाहते हैं या फिर एल एल के लिए। तो आपको यहाँ पर यूजी के यानी ग्रेजुएशन में एडमिशन लेना है तो इस पर आप क्लिक करेंगे और यूजी एडमिशन में बीए, बीएससी और बीकॉम तीन चीज़ के लिए यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन हो रहा है, तो इस पर आप क्लिक कर सकते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर फिर से आपके सामने एक फॉर्म ओपन होगा जिसमें आपका बेसिक डिटेल को फिल करना होगा। यहाँ पर दोस्तों कुछ बेसिक डिटेल पहले से ही फिलअप किया गया है, जो आपने रजिस्ट्रेशन करते वक्त दिया था वो डिटेल फिलअप करने के बाद अब यहाँ पर आपसे जेंडर पूछा जा रहा है, जेंडर मेल फीमेल सेलेक्ट कर लीजिएगा जो भी होंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आधार नंबर फिलअप करना है, रेसिडेंस सेलेक्ट करना है कि दोस्तों आप हिंदू हैं मुस्लिम हैं क्या हैं वो आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद कैटेगरी आपको सेलेक्ट करना है कि कैटेगरी में कौन सा कैटेगरी से आप आते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों अगर आपसे सब कैटेगरी पूछा जा रहा है तो सब कैटेगरी में आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है, यहाँ पर सेलेक्ट वाले में ही छोड़ देना है कि यहाँ पर क्योंकि आप तो यहाँ पर पी एच ये सब कुछ भी नहीं है तो आप ऐसे ही छोड़ सकते हैं इसे। अब यहाँ पर फादर का नाम फिलअप करना है, फादर का नाम जो भी होगा और फादर क्या करते हैं वो यहाँ पर आपको फिलअप करना है। उसके बाद फैन फादर का एनुअल इनकम यानी सालाना आय क्या है, तो बिलो फाइव लाख यानी पाँच लाख से कम है तो ये यहाँ पर हम सेलेक्ट करेंगे। फादर का मोबाइल नंबर आपको फिलअप करना है। दोस्तों ध्यान से समझिएगा, यहाँ पर फादर का आपको डिटेल फिल करना है, जैसे फादर का नाम, उनका ऑक्यूपेशन यानी क्या काम करते हैं, उसके बाद कितना इनकम है उनका सालाना, उसके बाद उनका मोबाइल नंबर और उनका ईमेल आईडी। उनका ईमेल आईडी डालना कोई ज़रूरी नहीं है, आप ऐसे भी छोड़ सकते हैं। ये इतना डिटेल फिल करने के बाद नीचे आना है, रेसिडेंस एड्रेस में आपको यहाँ पर कंट्री ऑटोमेटिक सेलेक्ट रहेगा, आपको यहाँ पर पूरा एड्रेस आपको फिल कर लेना है। फिल करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप ऐसे डाल लीजिएगा सन ऑफ करके विलेज पोस्ट पुलिस स्टेशन डाल लीजिएगा, स्टेट डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर आपसे चूज करने के लिए बोला जा रहा है तो आपको यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट आपको चूज कर लेना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको पिन कोड फिलअप कर लेना होगा। चलिए मैं डिटेल को फिल कर लेता हूँ, उसके बाद एक बार मैं आपको फिर से समझा देता हूँ। फिलहाल मैंने दोस्तों यहाँ पर सारा डिटेल को फिल कर लिया है। नीचे मैं यहाँ पर सेव एंड कंटिन्यू पर मैं क्लिक करूँगा। सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर टेंथ बोर्ड का जो डिटेल है वो फिल करने के लिए हमसे बोला जा रहा है कि टेंथ बोर्ड आप किस बोर्ड से पास हुए थे, उसके बाद पासिंग ईयर आपका क्या है, उसके बाद टोटल मार्क्स कितना का था और उसमें से कितना मार्क्स आया था। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि कितना मार्क्स का था, जैसे 500 मार्क्स का था तो 500 500 में जितना आया होगा वो यहाँ पर आपको फिल होगा, ऑटोमेटिक परसेंटेज निकाल करके दे देगा। उसी तरह से यहाँ पर ट्वेल्थ का डिटेल आपको फिलअप करना है कि ट्वेल्थ आप किस बोर्ड से कितना में पास हुए थे, कौन सा सब्जेक्ट था, साइंस आर्ट्स कॉमर्स क्या था, वो आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर टोटल मार्क्स कितना का था, टोटल मार्क्स में से आपको कितना में से कितना मार्क्स आया हुआ था ये यहाँ पर आपको फिल करना है। उतना होने के बाद अब नीचे आना है। नीचे दोस्तों आपको हर सब्जेक्ट का आपको यहाँ पर देना है मार्क्स, यानी दोस्तों यहाँ पर हर आपका एक सब्जेक्ट में कितना मार्क्स आया हुआ वो फिल करना है। तो चलिए फिल करने के लिए आपको यहाँ पर ऐड वाले पर एक बार क्लिक करना होगा।
अगर आपका ऐड वाले पर क्लिक करने के बाद या फिर ऐसे ही आपको सब्जेक्ट का ऑप्शन आता है मार्क्स डालने का, तो आपको यहाँ पर फिल करना पड़ेगा मार्क्स, अन्यथा दोस्तों आपको ऐसे ही सेव एंड कंटिन्यू पर आपको क्लिक कर लेना होगा। अब यहाँ पर आपको ऐड प्रेफरेंस पर आपको क्लिक करना होगा, यानी दोस्तों आपको प्रेफरेंस यानी आपको कौन सा ऑनर्स लेना है, केमिस्ट्री ले, फिजिक्स लेना है, ये केमिस्ट्री ये सब जो आता है, साइंस ऑनर्स लेना है, आर्ट्स लेना है, कॉमर्स लेना है, जो लेना होगा आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद कॉलेज का नाम आपको चूज करने का ऑप्शन आएगा कि आपको कौन सा कॉलेज चूज करना है। अब यहाँ पर आपको ऑनर्स चूज करना है कि आप कौन सा ऑनर्स चूज करना चाहते हैं। उसके साथ साथ आप यहाँ पर सब्सिडी सब्जेक्ट कौन कौन सा रखना चाहते हैं। जैसे मैं यहाँ पर मैथ सब्जेक्ट मैथ और यहाँ पर केमिस्ट्री को सब्सिडी कर दिया और ऑनर्स को फिजिक्स कर दिया। कंपार्टमेंटल में इंग्लिश को मैं यहाँ पर कर दिया। उसके बाद यहाँ पर सेम एंड कंटिन्यू पर करने मैं क्लिक कर दिया। इसी तरीके से दोस्तों आपको यहाँ पर मिनिमम यहाँ पर दो तीन आपको यहाँ पर ऐड ऐड कर लेना है, कम से कम तीन आपको यहाँ पर कॉलेज को ऐड करना है। यहाँ पर मिनिमम तीन और ज़्यादा से ज़्यादा आप बारह यहाँ पर कॉलेज को ऐड कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पर आपको सजेस्ट करूँगा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा कॉलेज ऐड कर सके ताकि आपके फर्स्ट मेरिट लिस्ट में ही आपका नाम सेलेक्ट हो जाए और आपका एडमिशन हो जाए। तो आप कॉलेज को चूज कर लीजिए। कॉलेज चूज करने के बाद सेव एंड कंटिन्यू पर आपको क्लिक कर लेना है। मैंने यहाँ पर अपना यहाँ पर अपना कॉलेज का नाम सेलेक्ट कर लिया है। अब यहाँ पर हमें फ़ोटो सिग्नेचर अपलोड करने के लिए आ रहा है। तो फ़ोटो आपका यहाँ पर 500 केबी तक आपको जेपीजी में अपलोड करना है। सिग्नेचर भी 500 केबी तक का यहाँ पर सिग्नेचर जेपीजी में अपलोड करना है। डॉक्यूमेंट में आना है। डॉक्यूमेंट में आपको टेंथ का मार्कशीट आपको यहाँ पर पीडीएफ में अपलोड करना है पाँच एमबी से कम। उसके बाद यहाँ पर आपको ट्वेल्व का मार्कशीट है, आपको यहाँ पर पाँच एमबी से कम आपको पीडीएफ में अपलोड करना है। उसी तरीके से अगर आप विकलांग हैं तो विकलांग का सर्टिफिकेट, अगर आप आपका यहाँ पर जो भी स्टार मार्क लगा हुआ है उसका आपको अपलोड करना पड़ेगा। जैसे यहाँ पर आपको इनकम सर्टिफिकेट भी मांगा जा रहा है, बट ये कोई ज़रूरी नहीं है। डॉक्यूमेंट टाइप में आइडेंटिटी प्रूफ में आपको यहाँ पर अपना आधार कार्ड अटैच कर लेना है। नीचे आइएगा, नीचे आपको कास्ट सर्टिफिकेट आपसे पूछा जा रहा है। अगर आपको अपलोड करने का मन होगा तो यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं यहाँ पर, या फिर ऐसे ही छोड़ सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको मैंडेटरी किया गया है, ये आपको अपलोड करना ही पड़ेगा। ये दोस्तों यानी दोस्तों इसमें आपको caste certificate, Aadhaar card, income certificate, twelve का मार्कशीट और टेंथ का सर्टिफिकेट, इतना सारा अपलोड करना है। इतना अपलोड करने के बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट पर आपको क्लिक करना है। तो चलिए मैं डॉक्यूमेंट को अपलोड कर देता हूँ। एक बार मैं आपको अपलोड करने का पूरा प्रोसेस भी समझा देता हूँ। फोटो सिग्नेचर अपलोड करने के लिए आपको यहाँ पर सबसे पहले चूज फाइल पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपका डॉक्यूमेंट रखा होगा वहाँ से सेलेक्ट कर लेना है और आपको अपलोड करना है। ठीक उसी तरह से आपको यहाँ पर मार्कशीट भी अपना अपलोड करना है।
मैंने यहाँ पर अपना सारा डॉक्यूमेंट को अपलोड कर लिया है। सेव एंड नेक्स्ट पर मैं क्लिक कर लेता हूँ। सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपका सारा चीज़ सही रहेगा तो ये आगे बढ़ जाएगा, अन्यथा दोस्तों आपसे ये फिर डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए बोला जाएगा। मेरा यहाँ पर सारा चीज़ सही था, मेरा यहाँ पर डॉक्यूमेंट अपलोड हो गया है। अब यहाँ पर I agree पर क्लिक करना है, फाइनल सबमिट पर आपको क्लिक करना है। फाइनल सबमिट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर ओके पर आपको क्लिक करना है। ओके पर क्लिक करने के बाद आपका एप्लीकेशन आईडी जनरेट हो चुका है। यहाँ पर मेरा चार डॉक्यूमेंट अपलोड है। अब यहाँ से आप अगर आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म देखना चाहते हैं तो व्यू एप्लीकेशन पर क्लिक करके आगे बढ़ सकते हैं, अन्यथा यहाँ पर पे ऑनलाइन पर आपको क्लिक करना है, I agree पर क्लिक करना है, पे बाई एस बी आई पैसा वाला पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर तीन सौ रुपये का आपसे पेमेंट मांगा जा रहा है। पेमेंट करने के लिए आपको सबसे पहले अपना email I D, mobile number fill up करना है, ये ऑटोमेटिक फिलअप हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको debit card, credit card, net banking, UPI, barcode, बहुत सारा ऑप्शन मिल रहा है। इस इस ऑप्शन के माध्यम से आप इसका आवेदन कर सकते हैं, पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट करने के बाद दोस्तों आपको एक रिसीविंग दिया जाएगा, उस रिसीविंग के माध्यम से आप अपना मेरिट लिस्ट चेक कर सकते हैं। मेरिट लिस्ट और इन सभी जानकारी के लिए दोस्तों आपको हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना होगा, वहां पर आपको हर अपडेट दिया जाएगा। तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना मत भूलिएगा। यही थी छोटी सी अपडेट दोस्तों। अगर आपको यह अपडेट अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके अपने सारे व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में एक नए नेक्स्ट टॉपिक के साथ।